हाई मेरा नाम है समिक्षासूद और आप मुझे देख रहे हैं फिल्मी बीट पर मैं मेरे को बाहर निकाल देते मुझे फरक नहीं पड़ता मैं मुझे शो से बाहर निकाल दो मेरे दोस्त को हाथ कैसे लगाया खपड़ तो पड़ता उस समय थोड़ देर बाद अगर उस समय पकड़ लिया तब नहीं कर पाई तो बात नहीं करती पर मारती मैं दरख्वास था कि किसी किसी भी तरीके से अगर ये हो सके कि जो सच है वो कॉंटेस्टेंस के सामने आए और दूसरी चीज अर्मान बहार निकल जाए शो से सीधे इतने इनोसेंट इतने अच्छे लड़के के साथ कैसे कर सकते हैं बहुत बुरा फिल हुआ मैं भी बहुत रुए जब उन्होंने अपनी जिन्दगी कोई कॉंटेंट बना रखा है तो ये भी उन्होंने कर इसे लिए किया हो सिख्के के दो पहलू होते हैं जब तक द इस इसके नरी सिंग वेलकम तो फिल्मी बीट आज हमारे साथ है समिक्षा जो की कॉंटेंट की दुनिया में बहुत ही बहुत ही बहुत ही नाम है और ये इस इनकी तिग्री है जिसमें से विशाल इस तिग्री में से एक एहम है वो बिग बॉस OTT 3 में है और डिफिनिटली आज समिक्षा काफी कुछ उस इंसिडेंट को लेके बात करने वाली है जो बिग बहुत OTT 3 में हुआ है तो समिक्षा इंटर्व्यू स्टर्ट करने से पहले सबसे पहले जो कुछ भी हो रहा है चाहे वो सोशल मीडिया में विशाल के सपोर्ट में हो रहा है विच माक्सिमम कहीना कहीं वी हाव बीन अन फैर था इंटार्व रहा है यह जांपल देना हो तो यह बिग बॉस OTT 3 का यह एग्जांपल दिया जा सकता है कि कितना गलात हो रहा है क्यूंकि अगर यह चीज कभी किसी लड़की के साथ अगर इसका 1% भी हुआ हो था तो पूरा हिल गया होता आप तक बिग बॉस पिकॉस वह एक लड़का है और वो जब की जो-जोर से चिला चिला के बोल भी रहा है कि उस वे में नहीं बोला था यह है वो है पर कोई उसकी बार सुनी नहीं रहा क्योंकि लड़का है ना लड़को को वैसे ही हा मतलब समझते कि इस चीज के उपर तो अमारी एक ऐसी जनरेशन, I think, आप उस जनरेशन से बिलॉं करते हो, जो एक्वालिटी में जादा बिलीफ करते है, रहे एक जंडर को आप अप आप रखे हो नीचे रखे है, बत दें, दो यू और एक जेनर को आप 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 रखे है, को always support है fake feminism को नहीं है ठीक है तो जो जिनको बुरा लगेगा वो fake feminism ही होगा उनको बुरा लगे तो मुझे उससे कोई फरक ने पड़ता अभी कुछ चीजों को तो हमें let go करना पड़ता है कुछ तो लोग कहेंगे लोगों का काम है कहना हम क्या कर सकते है you can not make everyone happy it's okay ठीक है उनको बुरा लगा हो मैं तो फिर भी अगर कोई आके मुझे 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 कहने न कि आ रहे तुमारी मुझे बुरा लग जाता है मुझे बुरा लग जाता है मुझे बुरा लग जाने दे तो छोड़ना मतलब क्या फरक पड़ता है यह एक life है उसने कुछ बोल दिया मेरी कुछ बात से उसको बुरा लग गया हुए तो यह गिल्ट लेके मत जियो जंदगी बर sorry ले आगे पड़ लाइफ में तो अगर मुझे कोई मिल भीजाए में तो sorry बोल कहते है तो दुखी मत रहे ठीक है मेरे sorry बोलने से अगर तो सुखी हो जाए तो सुखी हो जाए चल खुश है life में यह एक तो आप लाइफ में अगर तुम खुश होते हो तो ठीक है मतलब यह नहीं के मैं जा के ऐसे सबकोस ऐसा sorry बोल नहीं अगर तो मेरे सामने आगे और तो मुझे बोल रहे हो कि यह तेरी बात का मुझे बहुत तुक हो गया है मुझे हो तो अगर तो यार I value your emotion it's okay if my sorry is like important to you I'll give you that sorry it's okay doesn't matter but हर किसी को नहीं खुश कर सकते to obviously हर चीज के प्रोजन कॉंस है ठीक है यह कहीं न कहीं इसका जो है यह इतने टाइम से बहुत जादा खराब खराब होता रहा है लड़कियों की साथ इस वजर से यह अभी notion बन गया कभी लड़की खराब करती है तो भी जो लड़की ने खराब किये उसके उपर question नहीं उठते लड़के के उपर ही उठते तो यह कहते ना इक गंदी मचली तो ताला को गंदा कर देती है तो वही वाला हिसाब है कुछ कर नहीं सकते हो हर जगा ही है मैं चाहती हूं कि थोड़े से जैसे कि आपनी बात करी है ऐसे विशाल के साथ थोड़ी से thinking जो है अगर हमारी change हो हम लड़कों को लेकर के भी उतने ही जादा supportive हो जाए जितने लड़कियों को लेकर है क्योंकि लड़का लड़की ठीक है इंसान तो है न यार तो इंसान जब लोग जानवरों को लेकर प्लाटफर्म को बहुत ज़्यादा लोग अगर यह किसी लडकी के साथ उमने किया हो ता तो कितना मतलम यह प्लाटफॉर्म को बहुत ज़्यादा लोग और यह खाली प्लाटफॉर्म की बात थे हैं लोगों की में जिन्टालिटी के बे बात है कि लोग उसको किसी लडके ने बुल दिया तो बड़ा नहीं उनको लगत इसा नहीं है, उनके साथ भी गलत हो सकता है. Just don't think that way कि अगर बिना situation को अनलाइस किये, बिना पूरी बात को समझे, सिक्के के दो पहलू होते हैं, जब तक दोनों पहलू को नहीं जानोंगे, तब तक decision मतलो कि लडकी ही सही है. Always know कि क्या हुआ है, तब decision लो, क्योंकि ऐसा नहीं कि हर बार लडका गलत होता है. I'm sure जब यह interview आपका देखा जाएगा, all the man would be very happy कि finally someone is there who has the same thought process. Okay, when you know you saw that clip, यह पर जब को वाया वाया सुनने में आया, and especially when you saw that clip, definitely Vishal का रेक्शन हम सबने देखा है, बहुत इंसल्टिंग फील होता है, कोई अगर हमें इतने, you know, बड़े प्लाटफॉर्म पे थप मलब ऐसे भी, it's an insulting, but अब यह तो पूरा देश देख रहा है. What was your reaction and विशाल के लिए क्या फील का देखा है? विश्वास ही नहीं हुआ, पहले तो मुझे, I was shocked as like him, जैसे कि वो शौक था, मैं भी उतनी शौक थी, यह देखकर, सुनकर, जब मुझे समझ में आया कि यह हुआ है, विश्वास ही नहीं हुआ मुझे, कि यह ऐसा, कैसे कर सकते है किसी, इतने सीधे, इतने इनोसेंट, इत उसके बाद जो है, उसका देखकर कि वो क्या बीत रही है, उसके उपर और क्या घर में उसके साथ चल रहा है, वो देखकर और दुख होता है, ठीक है, एक छोटा सा sentence, जिस तरीके से पायल ने बोला और किया, जिस तरीके से बताया है उन्होंने, इसके वज़े से इतनी सार पायल की ही गलती है, उनको ऐसे आधी अधूरी information नहीं देनी चाहिए थी, मैं यह नहीं कहरी कि आप कोई चीज बोलो मत, बोलो, पर कोई चीज पूरी तो बोलो, फिर लोगों को judge करने दो, कि सही था या गलत था, अब दिक्कत यह है कि हम लोगों को तो पता है, पूरी information हम करीब है, उनको नहीं है, उनको नहीं है, अब वो उस तरीके से जच कर रहे है, जो गलत है, बॉर पूरा सपोर तो पर अंदर नहीं, जो देखके हमें बहुत बुरा लग रहा है, क्योंकि वो लढका है छी गलत नहीं है, इस इस वें आप ही उनकी कैसी फिम popcorn हो, जो उनके क that you and he share a great bond, you know how is he when it comes to women and has his presence ever made you feel feel uncomfortable. अपको पता ही है, मैंने और पहले भी सवाल पूचा गया है, तो मैंने बोला कि मुझे बहुत इस चीज के आपर हुआ ही है, कि ये सवाल पूचा जा रहा है, हाँ जवाब इसका यह है कि नहीं ऐसा कभी नहीं फील हुआ और नहीं मुझे पटा है कि किसी और लड़की को कभी फील हुआ होगा जिसने भिन उसके साथ काम किया है कभी ऐसा फीन नहीं हुआ हम ने काफी closely काम किया है पाँ शे साल से दुनिया भर काम music videos हम लोगों ने किया है रात दिन जागे हैं हम लोग साथ में वी है लिवड ऐसे साथ में उसके बाद भी मुझे कभी feel नहीं हुआ ऐसा कि उसकी कोई ऐसी intention है या गलत वे में कभी कुछ बोला हूँ या गलत नजर से उसने कभी देखा हूँ चाहा मुझे या मेरे सामने किसी और लड़की को ये भी नहीं मैं बोल रही कि खाली मुझे मेरे सामने किसी और लड़की को कभी उसने ऐसा कुछ बोला हूँ या कभी ऐसा objectify करके कुछ ऐसी चीजे हुई हूँ मेरे सामने भी कभी नहीं हुआ और म कि अभी एस ने कीजु़ कि अपर उसक बारे में पूछागा है, मुझे मुझे बुरा नहीं लग लगरा हैं कि अ क्यूंकि मुझे पथे लिग ज़ारा है। कि अभी लोगों को चुछा जाएगा. ये बुरा नहीं अभी लगरा है. यह इस चीज की मुझे सबसे जादा दिक्कत है. And the clip will always be there. Always be there. अब मैं यह चाहती हूँ कि अब यह जो भी हो गया, इसका पूरा जो solution है या जो इसका क्या बोलेंगे, इसका जो रायता फैल गया है, इसको ठीक भी जो है, बिग बॉस के अंदर ही किया जाए. किसी भी लड़की से जादा उसकी रिस्पेक्ट करेगा. जिए अच्छी तरह उसको समझती हूँ, जानती हूँ, जितनी रिस्पेक्ट फिर उस लड़की करेगा, जिसको पसंद करता है, सबसे जादा करेगा. Samikshah, विशाल की फ्रेंड की तरह ना सोचके, अगर आप as a viewer सोचे, a lot of people are also think कि कही ना कही ये plan था Arman का, I'll tell you how. So basically, Kritika की तारीफ, आपको पिछले कुछ इंटर्व्यूस में भी लोगों ने का, कि उन्होंने सब के सामने भी की है, परस्नली भी की है, ठीक है? पायल का आना, और सिफ ये मुद्धा उठाना, and Arman, देखो, वो कैसे भी है इंसान, लेकिन he is a sensible guy, उन्हें पता है कि रूल्स के तो ये खिलाफ है, ठीक है? And जिसे आपने भी कहा कि जब जगड़ा होता है, तो बिल्ड़प होता है, पहले आवाज बढ़ती है, ये बॉड़ी आगे आती है, ऐसा कुछ नहीं ता, it was a conversation उन्हें हाथ उठा दिया, कई ना कई अर्मान की पुरी फैमिली की पुरी जिंदगी ही कॉंट्रवर्सी पे निकली है, तो उनको कुछ फराइग नहीं पड़ेगा, अगर उनको ट्रोल भी करें, अलोग अगेंस भी हो रहे हैं, अब जब आप सोच तो कहीं नहीं लगता है, I'm not saying make us, but do you think कहीं नहीं अर्मान का एंड मलिक फैमिली का एक प्लान भी हो सकता है to be in the limelight, because उनको जीत हार से फराग भी नहीं पड़ता है, अब अगेंस भी आपको प्लान के लिए तो तूम सोच रहे हो कि तुमने थपड़ा मानना उतना बड़ा कंसन नहीं है, बड़ा कंसन यह है कि तूम कारेक्टर के उपर सवाल उठारे हो, यह बहुत बड़ा कंसन है, अपने कॉंटेंट के लिए तुम अपने को खराब करो ना अपनी तो खराब करी रखी है अपने अपने को करो ना खराब तुम दूसरे के ऊपर कैसे कर सकते हो यार आपके बोलने के बाद मुझे लग रहा है कि शायद यही रिजन रहा हो बिग बॉस तो, I don't know, इसमें इंवल्फ होगा नहीं होगा, आपस में ही वो प्लान मना के आए होंगे, कि यह कर रहा है, क्योंकि अफकॉस जैसे कि मारने का कोई इंटेंशन भी नहीं लग रहा था, अचानक से मार दिया, और इसी वज़र से उसका यह ऐसा रियक्शन है, कि कि दो सेकंड-3 सेंड तक तक रियलाइज ही नहीं होगे, कि क्या हुआ, कि कई बार तो इंसान ऐसे भी लगते हैं, कि ELIए है कि ऍल्ध से क्या होगा, अभी तो बात कर रहे थैं, अभी तो नॉरमल ही बात हो रहे थी, ऐसे कैसे हो गया, तो हो सकता है कि हो ऐसा सोच समझ्क, अपनी इमेज और खराब करके एक हाइप में जाके अगर उन्होंने कोशिश करी है तो यह बहुत ही उनकी कोशिश उनके हिसाफ से तो वह successful हो गए फिर, बट हमारे लिए उन्होंने बहुत खराब कर दिया, चीजें बहुत उन्होंने अगली कर दी और उपर से और हमारे हो गया कि Big Boss ने उनको एक्ट नहीं किया इसके बाद अगर उन्होंने अगर यह सोजी समझी साजिश भी थी तो उसके बाद वो इस चीज के लिए रेडी होने चाहिए थे कि वो शो से बाहर होंगे और I think वो ready भी थे and I think कि वो गलट decision हुआ कि वो बहर नहीं निकले उनको ब बिग बॉस का जो है उसका जो सम्मान है उसको बचाने के लिए उनको बाहर बिलकुल निकलना ही चाहिए था समिक्षब हमने अकसर देखा है लेकिन आख जैसे आज content creation एक बहुत ही valuable financially fame की बात करे एक बहुत अच्छा और उंदा profession माना जाता है हर कोई बनना जाता है लेकिन कहीं न कहीं आज भी यह एक सोच है कि content creation है क्या महनत लगती है और आप भी aware होंगे I'll tell you an incident Big Boss 16 में MC Stan और शालीन बनौट के बीच में जगड़ा हुआ था and Stan ने उन पे सिव ऐसा हाथ ऐसा किया था या फिर गमला ले कहते है बट फिजिकल कुछ भी नहीं हुआ था you know and उसके बाद you know तब कुछ decision ही लिया गया बट जब वीकेंड का वार था तब शालीन ने अपना पॉइंट बहुत ही strongly रखा जिसके वज़े से Stan को चार वीक के लिए नॉमिनेट किया था या फिर पूरे सीजन के लिए कहीं न कहीं आपको लगता है कि because of course Vishal is a known name but just because he is a content creator अगर यही चीज अर्मान एक actor को मारा होता maybe Sai और Anbir Big Boss का reaction कुछ अलग होता बट क्यूंकि Vishal के साथ हुआ okay who is a content creator a known name but a content creator इसके लिए शायद उतना उस level पर reaction नहीं आया Big Boss का जो होना चाहिए आपका सवाल बहुत अच्छा है यह बहुत different सवाल है like it देखो अगर बाहर की दुनिया की बात करी जाए ना तो मैं यह expect कर सकती हूं कि लोग जो है शायद content creators को हलके में ले ले in comparison to actors बाहर की दुनिया यह कर सकती है audience कर सकती है अगर मुझे नहीं पता Big Boss ने किया है यह नहीं किया बट Big Boss से यह expected नहीं है अगर contestant है तो चाहे वह content creator है चाहे वह TV actor है वह उनके लिए same ही है तो मुझे तो नहीं लगता कि Big Boss यह सोचके उन्होंने किया होगा कि वही क्यूंकि विशाल content creator ने इसकी विजर से उसको जो है थोड़ा उतना जादा importance नहीं दिया गे मुझे Big Boss का तो नहीं लगता बड़ अफकॉस बाहर की audience जो है definitely judge करती है और content creators उनको यह नहीं लगता कि content creators का काम जो है वो इतना difficult है उतना ही difficult है in fact बहुत ज्यादा difficult है उसी एक छोटी सी explanation मैं दे देती हूँ क्योंकि मैंने acting भी करिये 5 साल में 5 साल TV में काम किया है वहाँ पे आपको एक makeup artist होता है hair stylist होती है आपका set होता है आपको script लिख कर आ जाती है director होता है करने के लिए videographer है sound वाला है light वाला है everyone is there यहाँ पे आप खुद हो सब अगर आप एक take में जो है मैं heroine की तरह ऐसे कर रही हो तो दूसरे take में शायद मैं कचरा भी उठा रही हूं मतलब जब take cut होगा तो शायद मैं कचरा भी उठा रही होंगी क्योंकि मुझे ही खुद सारा काम करना है दिफिकल्ट है वहाँ पे तो हम जो है बारा गंटे की shift करके serials पे बारा गंटे की shift होती है बारा गंटे की shift करके आ जाते है यहाँ पे कुछ time का वही नहीं है क्योंकि it's like आपको कुद का काम है मत करो ठीक है क्या फरक पड़ता है नहीं बढ़ो गया आप आगे और करते र बढ़नाना है that was our life for five years Vishalmi हम लोगों ने यही किया है और यही मुझे दुख है इतना महनत करा है हम लोगों ने इतना किया है सब का of course उसका था उसको हमेशा से he wanted to do Big Boss और finally अब वो Big Boss में गया है तो वो यह deserve नहीं करता okay last few questions यह सवाल मैंने आपको इसले भी पूछा because आप फॉलो नहीं कर रहे हो शायद Big Boss OTT 3 को लेकिन एक weekend के वार में साई की जो best friend है there are rumors also that they are dating but let's yeah so a very small thing that Chandraka ने शायद बहुत twisted way में बुला that Sai wants to give me a massage and Shivangi ने उनकी class ले ली of course यह था क्योंकि Sai का image negative नहीं जाना जेता do you also think कि अब तो विशाल के साथ इतनी बड़ी बात हो गई है तो makers को either you because you are the female person you know जिसको सब जानते हैं या पिर कोई भी किसी को weekend के वार में बुला के same यही चीज होनी चाहिए बिल्कुल बिल्कुल होनी चाहिए मैं तो कहते हूं मुझे बुला लो family से किसी को बुला लो पायल को ही बुला लो वापस उसको बोलो सच बता दे आके सच बताओ क्योंकि आप जो है वो सही है उसके support में है सब लोग तो अंदर भी अगर सच बताया जाएगा तो वो भी support ही करेंगी last question a lot of people are saying की you know Kataria को जितना उसनों ने stand लिया बर जितना strongly लेना चाहिए था नहीं लिया इन सब के बावजूत में अभी किसी टास्क में जब वो eliminate हो सकते थे कटा रहे है विशाल ने उनका उतना ही support और stand लिया है तो दो चीज what do you want to say about Kataria का विशाल इसी तरह का दोस्त है कि वो हमेशा आपके साथ रहे का शायद भले आपके यहां से contribution थोड़ा कम रहे है तो भी हाँ हाँ बिल्कुल विशाल ऐसा ही दोस्त है अगर उसने दोस्ती की है तो फिर वो दोस्ती वो निभाएगा 100% वो ऐसा ही दोस्त है अब वहां से कम मिल रही है नहीं मिल रही है इसके उपर मैं comment नहीं कर सकती वेकास आंडॅड देर इंफरेंट ओफ देमिंग उनकी क्या बोंडेंग रही हमें तो दिख रहा है कि फोड़ा बाओ करते हूं उसके अपर कमेंड नहीं कर सकते है ऐसा नहीं है कि विशाल दोस्ती दिखा रहा है तो वो नहीं तिखा रहा होगा लवकेश बेंगा हो सकता ह हम कुछ चीजों से अंजान है हो सकता है कुछ चीज हमें आगे जाके पता चले मुझे पूरी उमीद है कि आगे जैसे विशाल खडा रहा उसके लिए आज पूरी राच जागा वैसे ही जब विशाल को ज़रूरत होगी तो लव भी उसके लिए जागेगा और Elvish ने तो उसक तीनों की जो यह तिगडी है वो Elvish, Manishah, Abishek की याद दिला रही है लोगों को आपने बहुत बहुत जितना भी देखा है Do you think कही न कहीं उनका entertainment थोड़ा बहुत रिफलेक्ट करता है उनकी तिगडी को Elvish, Manishah, Abishek हो सकता है ऐसा हो और अगर लोग उसके साथ compare कर रहे हैं तो मैं तो खुशी हूँ क्योंकि वो भी बहुत अच्छे थे तीनों साथ में बहुत अच्छे दिखते थे बहुत अच्छा कर रहे थे और अगर ऐसा compare कर रहे हैं तो अफकोस जाहिर सी बात है कि यह तीनों भी सब के बात जो है उसको अच्छे से उसने हैंडल किया विशाल को, I am happy, these three are together, और अगर उनसे compare किया जा रहा है, तो बहुत अच्छी बात है, I am happy. Any message you would like to give, not for the viewers of Vishal, fans of Vishal, because उनका support है ऐसी बहुत जादा रहा है, but जब भी अर्मान बहार निकलेंगे, उनके लिए, या फिर उनको, of course not उनके लिए, but उनको अगर कुछ कहना चाहोगे, तो वो क्या रहा है, किस incident पे, specifically, बाकी तो उनकी life? पालतो लोगों के लिए में पर टाइम देही है, sorry, मेरा focus जो है, वो मेरा दोस्त है, Vishal, definitely उनके उनके गलत किया, but मुझे उनके कुछ नहीं बोला, उनके जो कुछ नहीं कुछ नहीं बोला, उनके जो कुछ नहीं बोला, उनके समिक्षा, sorry, I am cutting your twin, but आपकर गर में होती, और मेरे तरफ से तो उसे पढने थे, 100%, मतलब और विशाल तो बाद में चुप हो गया, मतलब उसे उस समय पकड लिया था, और फिर बाद में अच्छा है, कूल डाउन हो गया, मैं तो जड़ती, आपको मेकस भी नहीं रुख पाते है, मुझे मेरे को बहार निकाल देते, मुझे पता है, और जगड़े बढ़ते हैं, क्योंकि फिर विशाल भी आ जाता, और फिर सब बहुत प्रॉब्लम होती, क्योंकि अगर मेरे को कोई टच कर देता, तो फिर उसकी तो वाटी लग जाती, उसको तो वाटी लगा देता, विशाल, ओबिएसली, बट मैं या तो अगर थपड मार ने नहीं दिया जा, होता कि नहीं हो पाया, तो फिर मैं किसी तरीके से उसका जीना हराम कर देती, मुझे लग बलागे दो तीन गाली तो देती, गाली देके तो मेरा ही mental stress खराब होता, कुछ नहीं फायदा होता उससे, पर मैं फिर जितना टाइम शो में र देटों को रोटी मी नहीं बलेगी, अब तो सबजी के साथ आटा ही का खाली, क्योंकि मैं तो नहीं बना कर देती, उसको फिर बनाती रहे उसकी दो दो बीवियों उसके लिए, चला, on this note, thank you so much, Samikshar, first of all, for being such a wonderful friend, and हमने देखा आपने कितनी मेहनत की हर इंटर्व्यू के लिए, क्या बोलना चाहेंगे विशाल के फैंस को, अपने वीवर्स को, any last words? विवर्स को तो मैं यही बोलना चाहूंगी, कि thank you इतना दा सपोर्ट देने के लिए, thank you सच का साथ देने के लिए, ठीक है, क्योंकि लड़कों का साथ जो है, वो बहुत कम देते हैं लोग, तो इसलिए thank you, thank you इतना सपोर्ट कर रहे हैं आप सब लोग, दिल से शुक्रिया, और मैं यही बोलना चाहूंगी, कि यार, unfortunately हमारा सपोर्ट और हमारा प्यार जो है, वो विशाल तक पहुंच नहीं पा रहा है, ठीक है, क्योंकि उसे नहीं पता, और वहां पे जो लोग है, वहां उसको सपोर्ट नहीं मिल रहा, तो यह दर्खवास था कि किसी भी तरीके से अगर यह हो सके कि जो सच है, वो कॉंटेस्टेंस के सामने आए, और दूसरी चीज, अर्मान भाहर निकल जाए शो से, यह दो चीजे जो है, हम अगर किसी तरीके से कर सकते हैं, तो हम वो करते हैं. Thank you so much Samikshar, and I wish Vishal चाहे जीते, या पहले ही निकल जाए, but he receive all the love and applause, thank you so much Samikshar, thank you.